अस्सलाम वालेकुम टीम Waqar की तरफ से आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Bitcoin Halving. Bitcoin Halving के ऊपर आज हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप Trading करना चाहते हैं और अच्छी Trading करके आप इनामात जीतना चाहते हैं तो Bitget एक्सचेंज पे आप अकाउंट बना लें। जहां पे आप वीडियो देख रहे हैं वहां पे आपको एक रेफरल लिंक दिखाई दे रहा होगा डिस्क्रिप्शन में। उस रेफरल लिंक से अकाउंट बनाने से फ़ायदा ये होता है, वो Waqar Zaka का रेफरल लिंक है, उससे जब आप अकाउंट बना के ट्रेड करते हैं तो आपको ट्रेडिंग फ़ी में भी डिस्काउंट मिलता है और आप जब अच्छी Trading करते हैं तो Bitget आपको और भी यहाँ पे इनामात भेजता रहता है अगर आप अच्छी Trading यहाँ पे करते हैं तो। तो अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस ऐड करना है और अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे ऐड करना है। आप अकाउंट मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस के थ्रू बना सकते हैं। यहाँ पे मोबाइल नंबर ऐड करना है, ईमेल ऐड करना है, पासवर्ड सेट करना है, Referral code यहाँ आ रहा होगा Waqar Zaka का 9woq और यहाँ पे आके आपने चेक लगाने और क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर लेना है। जब आप इस रेफरल लिंक के थ्रू अकाउंट बनाएंगे तो ट्रेडिंग फ़ी में आपको यहाँ पे Bitget एक्सचेंज पे बहुत डिस्काउंट मिलता है। तो अब बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ कि Bitcoin Halving क्या है। Bitcoin Halving एक ऐसा फिनोमेना है, समझें ये एक ऐसा यहाँ पे एक प्रोग्राम इवेंट है जो पहले से सेट हुआ हुआ है जब बिटकॉइन बना था। तो बिटकॉइन की जो हाल्विंग होती है ये हर चार साल बाद होती है और इसका जो इम्पैक्ट होता है बिटकॉइन के प्राइस के ऊपर पड़ता है, क्योंकि ये जो हाल्विंग होती है ये बिटकॉइन की सप्लाई को हर चार साल बाद हाफ कर देती है, तो जिसकी वजह से बिटकॉइन के प्राइस में यहाँ पे हमें एक प्राइस जो होता है बहुत तेज़ी से यहाँ पे इंक्रीज़ होता दिखाई देता है। जो हाल्विंग होती है ये हर चार साल में होती है। अब जो हाल्विंग एक्सपेक्टेड की जा रही है वो अप्रैल 2024 में की जा रही है और उसमें ये कहा जा रहा है कि वो जो बिटकॉइन का रिवॉर्ड है वो कम होकर 3.125 BTC पे चले जाना है। ठीक है, तो जो यानी बिटकॉइन जो माइन हो रहा है 10 मिनट में वो अब यहाँ पे अगर 6 BTC mine हो रहा है तो अब वो कम होकर 3.12 BTC पे यहाँ पे चला जाना है। अब हम बिटकॉइन की हाल्विंग को और डिटेल में समझते हैं कि यहाँ पर अगर हम देखें कि ये जो बिटकॉइन की हाल्विंग होती है ये एक प्रोग्राम इवेंट होता है बिटकॉइन के नेटवर्क के ऊपर, और ये जब होता है जब दो लाख दस हज़ार ब्लॉक रिवॉर्ड कंप्लीट हो जाते हैं तो ये इवेंट यहाँ पे होता है और जो एक ब्लॉक होता है वो 10 मिनट के अंदर यहाँ पे बनता है। अब ये जो 10 मिनट के अंदर एक ब्लॉक बनता है उसके अंदर जो बिटकॉइन होता है वो अभी अगर देखें तो 6 या 6 से थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे बिटकॉइन यहाँ पे बनते हैं, उसको हम अभी और भी डिटेल में देखेंगे। तो अब क्या होगा कि जब ये इवेंट हो जाता है हाल्विंग का चार साल बाद, तो वो जो 10 मिनट में बिटकॉइन अगर एग्जाम्पल के तौर पे 6 बन रहे हैं तो अब जब हाल्विंग हो जाएगी तो वो बनेंगे 3। अब ये जो माइनर्स होते हैं ये इसको माइन करते हैं। माइनर जो है ब्लॉकचेन के ऊपर एल्गोरिथम को सॉल्व कर रहे होते हैं, तो जिसकी वजह से उन्हें रिवॉर्ड में बिटकॉइन यहाँ पे मिलता है। अब अगर पहले बिटकॉइन उन्हें 6 मिलते थे, हर 10 मिनट में 6 बिटकॉइन माइन होते थे, तो अब वो माइन होके 3 हो जाएंगे। तो बिटकॉइन की जिसकी वजह से यहाँ पे जो डिमांड है वो यहाँ पे इंक्रीज़ होती है और ये एक एक अलग फैक्टर होता है, ये भी एक फैक्टर माना जाता है कि बिटकॉइन का प्राइस उसकी वजह से फिर यहाँ पे ऊपर जाता दिखाई देता है। तो ये वन ऑफ फैक्टर है। जैसे एक फैक्टर है कि बिटकॉइन की एडॉप्शन कितनी हो रही है, बिटकॉइन की अवेयरनेस कितनी है, तो ये भी एक यहाँ पे फैक्टर होता है कि इसकी जब हाल्विंग होती है तो उसकी वजह से इसकी जो वो होती है हाल्विंग के बाद जब ये ब्लॉक रिवॉर्ड होता है वो हाफ हो जाता है, तो ये इसकी वजह से यहाँ पे डिमांड इंक्रीज होती है। टोटल जो बिटकॉइन है वो 21 मिलियन है, 21 मिलियन से ज़्यादा बिटकॉइन जनरेट होने ही नहीं है। 21 मिलियन लास्ट इसकी यहाँ पे जो बिटकॉइन है वो लास्ट इसकी समझ लें आप सप्लाई 21 मिलियन से ज़्यादा नहीं जाने। अब अगर हम यहाँ पे और थोड़ा डिटेल में देखते हैं कि यहाँ पे बिटकॉइन कब आया था। इंट्रोडक्शन ऑफ बिटकॉइन हुआ था 3 जनवरी 2009 को, जब ब्लॉक रिवॉर्ड जो होता था माइनर्स का हर 10 मिनट में वो 50 न्यू बिटकॉइन बनते थे हर 10 मिनट में जब एक ब्लॉक रिवॉर्ड कंप्लीट होता था। फर्स्ट जो हाल्विंग आई वो आई 28 नवंबर 2012 में। उस वक्त माइनर्स को ये 50 से 25 यहाँ पे बिटकॉइन मिलने लग गए। और यहाँ पर अगर हम हाल्विंग से पहले एक मंथ पहले अगर एवरेज प्राइस यहाँ पे देखें तो 10.26 डॉलर था, और हाल्विंग के एक साल बाद बिटकॉइन के प्राइस में यहाँ पे हमें जो प्राइस दिखाए 1003 डॉलर्स तक देखने को मिला। ये बात है 2012 की। फिर सेकंड हाल्विंग आई 9 जुलाई 2016 में। उस वक्त फिर बिटकॉइन का जो ब्लॉक रिवॉर्ड था वो 25 से 12.5 पे आ गया। और यहाँ पे अगर हम उससे पहले इस एक मंथ पहले की अगर एवरेज प्राइस देखें तो 583 चल रही थी उस वक्त एक बिटकॉइन की, और हाल्विंग के बाद बिटकॉइन का प्राइस 2608 डॉलर्स पे चला गया। फिर यहाँ पे 2020 के अंदर आई थर्ड हाल्विंग। उस वक्त ब्लॉक रिवॉर्ड को अगर हम देखें 12.5 से होकर 6.25 हो गया, और यहाँ पे उस वक्त उसकी एवरेज प्राइस चल रही थी ऑलमोस्ट 6,900 डॉलर्स, और फिर उसके एक साल बाद उसकी प्राइस चली गई 55,847 डॉलर तक। ये एक साल बाद का एवरेज लिखा हुआ है, ऑल टाइम हाई तो डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे अब जो एक्सपेक्टेड अपकमिंग जो हाल्विंग आ रही है बिटकॉइन की वो आ रही है यहाँ पे 20 अप्रैल 2024 को। और यहाँ पे जो ब्लॉक रिवॉर्ड है माइनर्स को जो अभी मिल रहा है 6.25 BTC हर 10 मिनट में एक ब्लॉक रिवॉर्ड जब ब्लॉक जो जनरेट होता है उस पर जो उनके बिटकॉइन बढ़ रहे हैं 6.25 बढ़ रहे हैं, तो अब वो हो जाएगा यहाँ पे 3.125। तो ये बिटकॉइन की यहाँ पे कहीं ना कहीं जो सप्लाई है वो कम हो जाएगी और डिमांड इंक्रीज हो जाएगी। अगर हम किसी भी चीज़ की सप्लाई को कम कर देते हैं तो उसकी डिमांड यहाँ पे इंक्रीज़ हो जाती है। तो ये बिटकॉइन के प्राइस को कहीं ना कहीं एक अच्छा बूस्ट दे सकती है। बिटकॉइन का प्राइस और मज़ीद ऊपर जा सकता है। अगर हम वैसे भी ओवरऑल देखें बिटकॉइन का हाल्विंग का इवेंट करीब आ रहा है, तो जिसकी वजह से बिटकॉइन का प्राइस ऑलरेडी बहुत ज़्यादा यहाँ पे पंप हुआ हुआ है। तो अब जो अपकमिंग हाल्विंग है वो आ रही है अप्रैल के अंदर। तो यहाँ पे भी आके आप हाल्विंग के काउंटडाउन को देख सकते हैं। कॉइन मार्केट कैप पे आके आप अगर आप लिखेंगे Bitcoin Halving काउंटडाउन तो ये आपके पास यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे जैसे आ रहा है अप्रैल 2024 को ब्लॉक रिवॉर्ड जो है वो रिड्यूस होकर 6.25 BTC से, यानी अभी माइनर्स को जो रिवॉर्ड मिल रहा है हर 10 मिनट में एक जो ब्लॉक कंप्लीट होता है उस पर उन्हें 6.25 बिटकॉइन मिल रहा है। तो अब वो जो ब्लॉक रिवॉर्ड है वो 3.125 बिटकॉइन पे आने वाला है। तो ये एक बिटकॉइन के लिए एक अच्छा प्राइस जो है यहाँ पे पंप होता हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और अगर हम यहाँ पे देखें बिटकॉइन की हाल्विंग के अंदर जो अभी टाइम यहाँ पे एक एक्सपेक्टेड टाइम आ रहा है 50 डेज 5 आवर्स 16 मिनट 42 सेकेंड। तो ये काउंटडाउन आप भी देख सकते हैं यहाँ पे कॉइन मार्केट कैप पे आके। तो I hope आप सबको आज का Bitcoin Halving का लेक्चर क्लियर होगा। Thank you so much.